नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं आपका अपना न्यूटेक इजी चैनल मैं हूं संकर स्वागत करता हूं आप सबी का तो दोस्तों आप भी सुन रहे होंगे कि जीओ के बारे में ओफिस्यल न्यूज तो आपने देख ली होगी उसके बार में आपके सामने वार्टसेप मेडिया पर न्यूज आई होगी कि जीओ फोन ब्लाष्ट हो रहा है जीओ फोन के बहुत सारे नुकसान है आपको हानी सकता है आपको खत्रा जीओ फोन खरीदने वालों रुक जाएए इस तरह कि आपने बहुत सारे न्यूज देखे होंगे सोसल मेडिया पर वाइरल मेशेज देखे होंगे कि जिस पर बताय रहा है कि जीओ फोन के बारे में कि ये ब्लाष्ट हो रहा है तो इसी बात पर हम सच में हमें सस्ता मिल रहा है या फिर इसके जो पेसे हैं वो बेंक अकाउंट में आते हैं कि जीओ फोन जो ब्लाष्टिंग न्यूज है वो सच है क्या लोग हमें बर्मित कर रहे है या फिर ये एक मजाक है क्यों ये न्यूज हमारे सामने आ रही है क्यों लोग इस न्यू तो चली दोस्तों आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ने से पहले दोस्तों हमारे चैनल न्यूटेक इजी को सब्सक्राइब करने के बाद में पास में एक चोटा सननना सब्सक्राइब यानि गंठी का एकन उसको दबाना ना भूले ताकि आपको हमारे नए वीडियो के नोटिफिक्शन मिलती रहे तो दोस्तों वीडियो लाश्ट तक देखते रहेगा वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है क्योंकि मैं इसमें कम्प्लिट इंफॉर्मेशन इससे संब्सक्राइब आपको देने वाला हूं वित प्रूफ और आ sucking found there ये गिष्ट कहुं बियुट्र पर देखेंगि आजात कस्मीर की नाम से काउंट ही वा यह ख़र होता है उसमें देख रहे थो कि यहाँ पर भास यह वहां पर इसकी बेट्री जवीज देखर ऑने हैं एक चोड़ी फोन कोई फोन ब्लाश्ट होता है वो बैटरी कारण होता है बैटरी कारण क्यों ब्लाश्ट होता है क्योंकि बीना पावर के बीना उस्मा के बीना उर्जा की यदि आपने साइंस थोड़ी वो जान कर रही है तो आपको भी पता है कि बीना उस्मा बीना उर्जा कि कोई फोन ये कोई भी चीज बलास्ट नहीं हो सकती उसमें उसका जो इससा है वो जरूर होता है तो यहां पर आपको देखेंगे आपके सामने यह फ्रंट पेनल दिखाए रहा हो रहा है आपको बेक पेनल दिखाए रहा है तो इससे यह तो साबित हो जाता है कि यह जो है जूटी है तो आपके सामने इस तरह की न्यूज आ रही है कि देखें बलास्ट हो रही है तो इस तर आपको येकिन हो जाए कि वास्तों में फॉन की जो है बलाश्ट हुआ है यह में सच है तो जो प्रोटोशॉप के मारे सीरी चल रही है आप कम्प्लीट देख लिए उसके बाद में आप भी इससे भातर इमेज बनाना सीख सकते हैं लोगों को भरमित किया जा रहा है इस से नियव परण चैनल कि इस खिर गोती है उसके बाद मैं आपको यह एक बार स की आप करीं हों कि यह फोन ब्राश्ट हो रहा रहा है तो मैं कहता हूं तो क्या को फॉन भाइब यूमë नहीं करिद ना चाहिए शी क्या है इस ते क्म से कंप पचास क्रोट जन्संख है यह Ó फोन को प्रचीज के लिए खरीद लिया है आगड़ों के नुशार यदि आप देखिए तो तो मान लीजिए पचास क्रोड मोबाइल से में से एक मोबाइल फोन फट गया तो क्या आपके जो उन्चास क्रोड नबे लाग जो बाकी के हैं वो क्या फोन क्रीद ना छोड़ दें कि बाकी के उन्चास क्रोड का जो फोन है वो तो सही निकला है जो मोबाइल है वो तो बिल्कुल सही है एक का ही तो फूटा है या फिर दस का जो है ब्लाश्ट हो है दिस का जो ब्लाश्ट हुआ हुआ है तो हुआ है तो आप पोजिटिव सेंस की तरफ भी तो जाईए करना चोड़ दिया क्यों आप france offset रही है वहां पर भी नहीं सुस रहे हैं क्य gü सोच है क्योंटों बहुत अच्छा कांपा प्र है यहां पर फिर आपको नुकसान है यह ईस भातों पूबंते हो तो दोस्तों को पोई पर आपको बास्ट हो तो पहले बाद तो इसकी जो है बहुत कड़ी निगरानी मेंसे बनाएगे बलस्ट होगा नहीं और हो सकता है तो कभ बलस्ट नहीं भी होता कि बेटरी जो हो सकती है बहुत कम चलना श्टार्ट कर देगी और आपका फोन नहींग इस्यू नहींड इसके बारे में चर्चा करते हैं कि क्या करना है आपको पेश्ट बात तो आपको यह करना है कि जो इसके साथ चार्जर आए आप उसी से चार्जर करें ज्यादा से ज्यादा उसी चार्जर करें एमर्जेंसी की बात अलग है थोड़ी 15-20 मिनिट आप लगा लेता हो तो उससे आप दो प्रफ्र आप यदू खते हैं तो उसी बेटरी को फुल चार्ज ना करें जिस्से क्या होगा कि घुडियांनी बेटरीटरी को डियमेज लग जएकि तो आसिखें को आप प्रेयों का दोस्meg को एक होनare श्चार्जिंग के करते हैं पूछ देख लेजिए कि मैंने 2-3 बार 2-3 को फोन लगा कर पूछा है तो आपको चार्जिंग की इस्यू का ध्यान रखना है दूसरे का चार्जर यूज नहीं ले नहीं अपना ही चार्जर ज्यादा से ज्यादा यूज ले तीसरी चीज इस मोबाल की 512 MB जो है रेम है और उसके बाद में जो 4GB रेम है और 512 GB के 512 MB इसकी रेम है यानि आधा जीबी इसकी रेम हो और 4GB जो इसकी रॉम है यानि फोन मेमोरी है तो अब क्या इफेक्ट पड़ेगा आपका कि 512 GB रेम है और आप इसमें software इंस्टॉल करें बहुत ही ज्यादा माली जो आपने जो एप्लिकेशन है इसमें वहार सिर्फ चला लिया यूट्यूब चला लिया यह दो ही आप यूज करें फिर भी आपका हैं उसका कारणा आपने मेसेज बहुत ज्यादा अप्लोड कर लि तो आप एक बात जरूर फॉलो करें कि आपको जो है अपने फोन मेमोरी जो फोर जिबी की है तो आपको थी जिबी से जज्यादा उससे कभी भी फील नहीं करने हैं उससे कभी भी नहीं बरना उसका इस्टोरेज कभी फूल होना ही नहीं चाहिए तीन जिबी शेज़ए न आपके software crash होने लग जाते हैं तीसरी चीज जो होती है कि आपको इसमें data sharing का काम कम ही करना है यूदि कि इसमें इंटरनेट का पहले ही यूज जो है काफी heavy दे चुका है और उसके बाद में आप बार-बार Bluetooth on रखते हो बार-बार on करते हो तो उसके मादिम से वायरेस आ जाता ह है जो आपकी phone इतना चोटा phone उसको सेहन कर सके अब चोती चीज आपको follow करनी है अब इस पर लिखा हो गया HD वीडियो को तो आपने समझ लिया कि इसमें HD गाने भी चलेंगे इसमें 240 पिक्सल के जो वीडियो सोंगो वही चलेंगे आप 360 पिक्सल के डाल रहे हो वो टक टक के चलते हैं उसका करन यह होता है और आपका phone उससे समय भी हैंगोने लग जाता है यदि आप YouTube या फिर online वीडियो देख रहे तो उसमें 360 पिक्सल या 240 पिक्सल या 720 पिक्सल के वीडियो देते वो नहीं चलेंगे फूल HD का मतलब यह है कि आपका जो फोन कर रेजूलेशन है जीतनी पिक्सल 240 के समतिंग में इसका रेजूलेशन होगा तो वो जो रेजूलेशन उसमें फूल दिखाई देगा इस फोन के लिए इतनी रेजूलेशन है इसलिए इसमें HD वीडियो को लिखा हुआ रहा है और आप सबी को ऐसी बातों पर ध्यान भी नहीं देना है कि यार मेरा फॉन बलाश्ट होता है यह हो रहा है तो यह सब कुछ नहीं होता है दोस्तों यह सब बहकाने के लिए आपको कहा जा रहा है और यह क्यों कहा जाता है वो कहा जाता है इसलिए क्योंकि वो कंपनी जो हमें आपको बढ़ाओ देने वाले जिंद्गी कबडी का मेच है जब आप कबडी में छुको आगे छूने के लिए बढ़ते हैं तो पिछे से सारी खिलाड़ी आपको खीचने में लगए होते हैं तो ऐसे ही जियो जैसे आगे बढ़ रहे पिछे बहुत सारी कंपनिया लग रही है इसको बरबाद करने के चक्कर में कि इसको कैसे ना कैसे नीचे लाए जाए था कि उनकी कंपनिय उपर आ जाए तो इस तरह से इसको शिरफ एक बदनाम किया जा रहा है और जियो के होपी सेल वेबसाइट पर यह वाले जो आप सामने मानक है जो माप देन वगेरा है उनको ध्यान में रखर मेनुफेक्चर और डिजाइन किया गया जाता है इसको मानकों को ध्यान में रखर मेनुफेक्चर या मेनुफेक्चर का मतलब है कि इसमें जो मेनु में जो सारी एप्लिकेशन वगेरा आ रहे है या फिर इसका जो अं में लाए जाता है पूरी गुनवता के साथ इसे लाया गया है इस गटना को लेकर हमें सुचित किया गया है हमारी प्रारंबिक जांस से पता चलता है कि यह जानबूज कर तोड़ा फोड़ा गया है आप खुद देख सकते हैं जानबूज कर तोड़ा फोड़ा इसके सामने ल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में मैं फोटोसॉप की सीरीज की भी लिंक दूंगा इस कितना की साथ-साथ अगर इसके समय पर नजर डाली जाए तो ऐसा लग रहा है कि यह सब निहित स्वार्थ को देखकर ब्रांड की छवी को ठेस पहुंचाने के लिए किया गया है मामला है ह हम आगे की जाज के आधार पर उप्रिक्त कारवाई करेंगे तो यह थी जो लाष्ट के ऑफिशियनल न्यूज जो मैं लाष्ट में बताने वाला था उसके लाव एक बात और आपको प्रेसा नहीं कि यार सचमे अकाउंट में पेसे आएंगे तो बिलकुल आएंगे मेरे अ आए हैं तो मैं आपको जो है न्यूज दे दूँगा उसका भी जो है वीडियो में आप देख रहे होंगे सामने कि आपको सामने एक एसा मेसेज दिखर है जिसमें लिखा हुआ है कि मेरी अकाउंट में जो पैसे आचुके बानुसर रुपे और जो सिम के अकाउंट में है यह वो भी तक नहें लेकिन वो भी आजाएंगे उसकी फिक्र करने के को कोई ज़रूरत नहीं है लेकिन अभी तक मुझी यह नहीं पता चल पाई है कि वो अकाउंट में मान लेजे कोई भी सिम में आ जाएंगे लेकिन सिम कार्ट से फिर अकाउंट में वो डल पाएंगे कि नहीं डल पाएंगे वो अभी कनफरम नहीं है क्योंकि इसमें IFC कोड का कुछ प्रोब्लम्स आ सकती है लेकिन 500 रुपे आपको पका मिलने वाले हैं और 500 रुपे आपके सिम में आ जाएंगे तो आप बेलेंस होग आ लिए कि और सकतिकुस्बण्य निक्सान होता है क्या क्या होना चाहिए की नहीं होना चाहिए एंटिवारेस से क्या फाइदा मिलता है हमें क्या एंटिवारेस नुक्सान दाएक है इन्हीं सभी बातों पर यदि आपको संका है तो प्लिक कमेंट में डालिए सभी क्यूसंस का मैं जवाब हूंगा वीडियो के मादेम से और इन सभी पर वीडियो पर में नहीं बनाता है लेकिन बहुत सारे कमेंट्स आये हैं तो आपका अपना चैनल है आप जो चाहोगी वो बनकर इसमें आएगा इसलिए मैं नहीं वीडियो बनाए है आपकी रिक्वाइर्मेंट पर चलिए दोस्तों अभी के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडि